गाइस आज हम बनाएँगे पोहा। तो हमने एक इस तरह का पैन ले लिया है और इसके अंदर हम स्वाद के अनुसार तेल को ऐड कर देंगे। और गाइस हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म होने तक हम इसका वेट करेंगे और इसके अंदर तुरंत ही हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे और इन्हें भी हम अच्छी तरह से ब्लैक पकाएँगे। तो गाइस देखिए हमारा जीरा अच्छी तरह से ब्लैक हो चुका है और इसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर सॉरी धनिया साबुत जो ऐड कर दिया है और आप चाहो तो गेर सकते हो, आपको पसंद हो तो। और गाइस हमने एक कटोरी पोहे को ले लिया है और इन्हें अच्छी तरह से साफ़ पानी से धोकर तैयार करके पास रख लिया है और इसे हम तेल के अंदर ऐड करेंगे। तो गाइस हमारे पोहे अच्छे सुंदर दिखने के लिए हम इसके अंदर थोड़ा हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे ताकि इनका पोहे का कलर जो अच्छा लगे देखने में। और गाइस अब हम इसके अंदर पोहा को ऐड कर देंगे। तो गाइस इस तरह से हमने इसके अंदर पोहे को ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और गाइस ये जो इसके अंदर हम नमक ऐड करते हैं वो नमक पोहे के अंदर पहले ऐड कर देना है और फिर इसे धो धोना है। तो गाइस इस तरह से हम पोहे बनाते हैं और इसे मिक्स कर लेंगे और पोहा हमारा आसानी से बनकर तैयार हो चुके हैं। तो गाइज़ आप एक बार इस तरह का वीडियो ट्राई ज़रूर करना।